खेसारी लाल यादव की फरिश्ता मूवी को देख अल्लू अर्जुन का आया धमाकेदार रिएक्शन। जी हां, आपको बता दूं कि खेसारी लाल यादव की फरिश्ता मूवी का ट्रेलर इस समय सुर्खियां बटोर रहा है। और तो और खेसारी लाल यादव भी इस समय चर्चाओं में बने हुए हैं। जी हां, आपको बता दूं कि खेसारी लाल यादव की मेहनत आज उनके काम आ रहा है। और तो और जब ट्रेलर ने ही इतना बवाल मचा दिया है और जब उनकी फरिश्ता मूवी रिलीज होगी तब तो पूरा तहलका मचा के रख देगी। तो आपको बता दूं कि खेसारी लाल यादव की फरिश्ता मूवी को देख अल्लू अर्जुन ने बहुत ही जबरदस्त रिएक्शन दिया। तो अल्लू अर्जुन ने फरिश्ता मूवी को लेकर क्या बोले, तो उससे पहले थोड़ा सा मैं आपको खेसारी लाल यादव के परिश्रम के बारे में बता दें। तो आपको बता दूं कि खेसारी लाल यादव ने फरिश्ता मूवी को बनाने के लिए बहुत ही ज्यादा मेहनत की है। यहाँ तक तो खेसारी लाल यादव ने फरिश्ता मूवी में पागल बनने के लिए रोड पे चलते हुए भिखारी का कपड़ा उतरवा कर और उस भिखारी को न्यू कपड़ा दिए और वह भिखारी वाले कपड़ा को खेसारी लाल यादव ने अपने पास रखा। और आपको बता दूं कि उसी कपड़ा को खेसारी लाल यादव पहनते थे और तो और वह भिखारी वाला कपड़ा को खेसारी लाल यादव ने रात दिन बराबर पहनते थे। जी हाँ, और आपको बता दूं कि 15 से 20 दिन लगातार वही कपड़ा पहनते रहे और तो और वही कपड़ा पहन के सोते भी थे।
कपड़ा भी मेरा पागल का मांग के लिया मैं एक वहीं पे जो लड़का था वो पागल घूम रहा था गांव में तो उसी का कपड़ा उसको मैं पंद्रह दिन तक रखा अपने पास। मैं उसी बाल के साथ ऐसा ही गंदगी में सोता था।
और आपको बता दें कि खेसारी लाल यादव फरिश्ता मूवी में जिस तरीके से अपने गर्दन को टेढ़ा करके रहते थे, उसी तरीके से रियल में भी 15 से 20 दिन लगातार अपनी गर्दन को टेढ़ा किए रहते थे।
पंद्रह दिन तक घर में भी कोई कोई बात हाँ वो ऐसे हो रहा था मेरे साथ।
और तो और खेसारी लाल यादव नहाते भी नहीं थे। और आपको बता दें कि एक दिन नहीं पूरा 15 से 20 दिन लगातार बगैर नहाए रहते थे।
पंद्रह बीस दिन तक समझिए कि जब तक मुझे पागल बनना था तब तक मैं नहाया ही नहीं था।
तो दोस्तों आपको बता दूं कि खेसारी लाल यादव इस मूवी के लिए काफी ज्यादा मेहनत किए और उसी मेहनत का आज तारीफ हो रहा है। और खेसारी लाल यादव की मेहनत को देख अल्लू अर्जुन बहुत ही प्यारा सा रिएक्शन दिए। तो अल्लू अर्जुन बताते हुए कहे कि आज मैं खेसारी लाल यादव का ट्रेलर देखा है और उस ट्रेलर को देखने के बाद मेरे दिमाग में बस यही फरिश्ता मूवी खेसारी लाल यादव, फरिश्ता मूवी खेसारी लाल यादव, बस यही दिमाग में गूंजता रहा। तो खेसारी भाई आपको मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा कर रहा हूँ, आपने बहुत ही अच्छा मूवी बनाया, आप इसी तरीके से काम करते रहे, एक दिन आप बहुत ही आगे जाएंगे। तो खैर दोस्तों, इस मूवी को लेकर आपकी क्या राय है नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर हमें बताएं। और अगर आप इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब भी करते जाएं।